सो हेलो hip hop के दीवानों, कैसे हो भाइयों आप सब? आज शुरू करते हैं honey singh से। तो honey singh पे कुछ सीरियस एलिगेशंस लगे हैं लाइक किडनैपिंग एंड मारपीट के। एबीपी न्यूज की तरफ से एक आर्टिकल आउट हुआ है जिसमें बताया गया है honey singh का फिफ्टीन अप्रैल को शो था मुंबई में एंड जिस कंपनी ने वो शो करवाया था उसके ओनर का नाम विवेक है। पैसे की लेन देन में गड़बड़ी के चलते विवेक ने कार्यक्रम रद्द करने का फैसला किया, जिससे नाराज होकर honey singh और उनके साथियों ने विवेक को किडनैप किया। मुंबई के शहर में स्थित होटल में बंदी बनाकर रखा, वहां उनके साथ मारपीट की गई। सिंगर और rapper yoyo honey singh and उनके साथियों के खिलाफ विवेक ने अपनी शिकायत में एफआईआर दर्ज कर गिरफ्तारी की मांग की है। बाकी इस आर्टिकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट अपडेट स्टैन से रिलेटेड, तो sachin tendulkar 50 साल के होने वाले हैं। सो एक इवेंट रखा गया था जहां स्टैन एंड सचिन सर एक साथ क्रिकेट खेल रहे हैं।
Okay, the last ball. Thank you.
Next update Raftaar and Jhind से रिलेटेड, तो एमटीवी हसल ने सीजन वन की एक क्लिप शेयर करी, बहुत छोटी सी ये वाली।
आप मेरी नजरों में किसी और की जगह लेके बैठे हुए हो।
एंड इस पे jhind ने कमेंट करा एंड कहा है how fucking ironic. Even jhind ने एक स्टोरी रीशेयर करी जिसमें raftaar की काफी सारी कंट्रोवर्सीज के बारे में बताया गया है, जिसमें से कुछ तो कभी हुई नहीं है। खैर इसको शेयर करते हुए jhind ने कहा है what do you expect from a बंदर। एंड यस, कलमकार के ओनर अंकित खन्ना bohemia का इंडिया बिजनेस देख रहे हैं, मतलब bohemia को मैनेज कर रहे हैं, जिस तरह अंकित खन्ना इमरान खान को भी मैनेज करते हैं। एंड ये बात खुद jhind ने बताई है। jhind ने कहा है dear Bohemians, how would you feel if I told you your Raja is now working with Ankit Khanna for all India related business. This is the same man who turned the entire industry against Raftaar and attacked him publicly, and now you run to him for your India business. Wake up Roger, it's a fucking trap. Next update Brother V ने honey singh एंड सलमान खान के latest track let's dance Chhotu Motu को ट्रोल करते हुए कहा है the world was a different place before let's dance Chhotu Motu. Next update Raja Kumari की तरफ से, तो उन्होंने अपनी अपकमिंग एल्बम दी ब्रिज की ट्रैक लिस्ट आउट कर दी है, जिसमें टोटल नौ ट्रैक्स होने वाले हैं। एल्बम ट्वेंटी को आउट होगी। तो बस यार इतना ही था, मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.